नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। 2024 लोकसभा चुनाव के मद्देनजर पार्टियां अपने स्तर से तैयारियों में जुटी हुई है। एक तरफ इंडिया है तो दूसरी तरफ एनडीए है। इंडिया में जो विपक्षी खेमा है वो है, तो एनडीए में भी 38 पार्टियां हैं। बात हम करते हैं लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की और रालोजपा की। एनडीए की बैठक तो बहुत अच्छे से हो गई, लेकिन सबसे बड़ा जो माथा पेची होगा वो सीटों के मामले होगा। बता दें आपको कि रालोजपा जो है उसको 5 सीट चाहिए, तो चिराग पासवान को भी जो है वो 6 सीट चाहिए। सबसे बड़ा दाव तो इस बात को लगा है कि चाचा जो पशुपति पारस हैं वो भी हाजीपुर से लड़ना चाहते हैं, भतीजा चिराग पासवान वो भी चिराग, उनका भी जो दावा है वो हाजीपुर से है। सबसे पहला पेच यहीं पर एनडीए में फंसने वाला है। 2024 लोकसभा चुनाव में करीब 9 महीने का समय है, लेकिन बीजेपी चुनाव की तैयारी में जुट गई है और एनडीए को मजबूत करने में लगी है। हालांकि ऐसा लग रहा है कि bihar एनडीए के अंदर सीट शेयरिंग को लेकर पेच फंस सकता है। इसकी वजह है कि एनडीए में दोबारा शामिल होने से पहले लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जमुई सांसद चिराग पासवान ने अपनी शर्त रख दी है। उन्होंने लोकसभा के 6 और राज्यसभा में 1 सीट चाहिए। लोजपा आर ने दावा किया कि बीजेपी ने हमारी शर्तों को मान लिया है। इससे रालोजपा के प्रमुख और केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस की घबराहट बढ़ गई है। अब इनकी पार्टी ने bihar में हाजीपुर समेत 5 सीटों की डिमांड भाजपा के सामने रखी है। केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस और उनके भतीजे प्रिंस राज को मिलाकर रालोजपा में 5 सांसद हैं। हाजीपुर से पशुपति कुमार पारस, समस्तीपुर से उनके भतीजे प्रिंस राज, वैशाली से वीणा देवी, खगड़िया से चौधरी महबूब अली कैसर और नवादा से चंदन सिंह सांसद हैं। इन सिटिंग सीटों पर रालोजपा किसी प्रकार का समझौता नहीं करना चाहती है। सूत्र बताते हैं कि इस मामले में बीजेपी के सामने पार्टी ने अपनी बात रख दी है। पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्रवण अग्रवाल ने भी कहा कि सिटिंग सीटों के मामले में कहीं कोई समझौता नहीं होने वाला है। हालांकि केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस भी इस बात को कह चुके हैं, कोई डिमांड नहीं है की गई है। सीट शेयरिंग को लेकर एनडीए में मीटिंग होगी।
हाजीपुर जो है बैटल ऑफ ग्राउंड रहेगा। चाचा भतीजे में किनको ये सीट मिलेगा ये बड़ी बात है। हाजीपुर की सीट को लेकर अभी से ही बवाल मचा हुआ है। एनडीए में शामिल होने से पहले चिराग पासवान ने इस सीट पर अपनी दावेदारी ठोक चुके हैं। दूसरी तरफ केंद्रीय मंत्री और चाचा भी लगातार हाजीपुर से चुनाव लड़ने की दावेदारी कर रहे हैं। कुछ दिन पहले पशुपति कुमार पारस ने बातचीत में उन्हें स्पष्ट कर दिया था कि किसी कीमत पर वो इस सीट को छोड़ने वाले नहीं हैं। लोक जनशक्ति, राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी की तरफ से पशुपति कुमार पारस जो है वह हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे। जहां तक चिराग पासवान की बात है, यह जमुई से चुनाव लड़ना चाहिए, उन्हें तो सपना देखना चाहिए और ना ही कोई भ्रम पालना चाहिए। ये बात पशुपति कुमार पारस की पार्टी की तरफ से कही गई है। सूत्र बताते हैं कि एनडीए के अंदर चिराग पासवान की राजनीतिक स्थिति पहले से मजबूत हुई है। इसी स्थिति को रालोसपा के कई सांसद भाप चुके हैं और चिराग पासवान से अपनी नजदीकियां बढ़ाने में जुट गए हैं। इसमें वैशाली की सांसद वीणा देवी का नाम सबसे पहले सामने आया है। वीणा देवी ने दिल्ली में चिराग पासवान के आवास पर मुलाकात की है। श्रवण अग्रवाल ने दावा किया है कि उनकी पार्टी में कोई टूट नहीं होने वाली है, हमारे सांसद एकजुट हैं। लोजपा रामविलास के प्रदेश प्रवक्ता विनीत सिंह ने रालोजपा पर कटाक्ष किया है। उन्होंने कहा कि मांगने के लिए कोई कुछ भी मांग सकता है, उन्हें देखना चाहिए कि उनके पास जनाधार कितना है। जिसके पास जनाधार है बीजेपी उसे ही टिकट देगी। बीजेपी बड़ी पार्टी है, वो अपने हिसाब से सीट शेयरिंग तय करेगी। अब देखना बेहद दिलचस्प होगा कि आखिर होता क्या है, क्योंकि सबसे बड़ा जो रणभूमि रहेगा वो जो हाजीपुर का सीट है, उस सीट को लेकर चाचा भतीजे पहले से ही भिड़े हुए नजर आ रहे हैं। अब तो दोनों एनडीए में भी चले गए। पहले पहले चिराग पासवान बाहर से समर्थन दे रहे थे, लेकिन अब वो एनडीए में चले गए हैं। अब क्या इस सीट को लेकर भाजपा जो है वो कड़ी सुलझा पाएगी? एक तरफ लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रवक्ताओं लोगों का कहना है कि चिराग पासवान का अपना जनाधार है, तो वहीं पशुपति कुमार पारस की जो पार्टी है उनके तरफ से यह कहा जा रहा है कि उनकी सीट जो है वो जमुई की है और उनको तो इस बारे में सोचना भी नहीं चाहिए। लेकिन होगा क्या, ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा कौन सी सीटें किसको मिलेगी। चिराग पासवान ने अपनी शर्त भी रखी है, उस शर्त पर भाजपा क्या कुछ आगे फैसला लेगी ये आने वाले वक्त में ही पता चलेगा। लेकिन पेच यहाँ पर फंसेगा जरूर। बड़े News4Nation के साथ नमस्कार।